नमस्कार, आप देख रहे हैं Sunnice News. बीजेपी के अंदरूनी सर्वे में उत्तर प्रदेश में बीजेपी की हालत खराब है। मीडिया उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले अपने सर्वे में बीजेपी को चाहे जितनी भी सीटें दे दे और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की लोकप्रियता चाहे कितनी भी बता दे, लेकिन बीजेपी शीर्ष नेतृत्व की उत्तर प्रदेश की जनता के बीच बीजेपी की हकीकत का अंदाजा लग चुका है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी की हालत कितनी खराब है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि प्रधानमंत्री मोदी के कार्यक्रमों और रैलियों के लिए अलग-अलग विभागों को जिम्मेदारी दी जा रही है ताकि भीड़ इकट्ठी की जा सके। भीड़ इकट्ठा करने का टारगेट दिया जा रहा है, वह भी उस प्रधानमंत्री की रैलियों के लिए और कार्यक्रमों के लिए जिसको ग्लोबल लीडर कहती है बीजेपी। प्रधानमंत्री narendra modi की पिछली कुछ रैलियों पर भी ऐसे ही आरोप लगे हैं कि जो पैसा खर्च हो रहा है क्या वह सरकारी विभागों से दिया जा रहा है या फिर बीजेपी अपनी पार्टी फंड से दे रही है। प्रधानमंत्री narendra modi की रैलियों में पहले की तरह भीड़ इकट्ठी नहीं हो रही है। योगी आदित्यनाथ की रैलियों में भी पहले की तरह भीड़ अब नहीं आ पा रही है। अलग-अलग विभागों को टारगेट देकर जबरदस्ती लोगों को बुलाया जा रहा है, ऐसे भी आरोप लगे हैं भाजपा पर। दरअसल विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उत्तर प्रदेश बीजेपी के नेता अपनी सरकार द्वारा किए गए कार्यों पर भरोसा न करते हुए एक बार फिर से ध्रुवीकरण और हिंदुत्व के मुद्दे पर लौट आए हैं। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya अयोध्या के बाद मथुरा की बात कर रहे हैं, तो वहीं योगी आदित्यनाथ लगातार हिंदू मुस्लिम घर के माहौल को गर्म करने की कोशिश कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश बीजेपी में भी लंबे समय से बहुत कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दरअसल उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya मुख्यमंत्री नहीं बन पाए थे, तब से ही उनके रिश्ते मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ ठीक नहीं हैं, ऐसा बताया जाता है। कई मौकों पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya के बीच तल्खी भी देखी गई है। keshav prasad maurya तो कई बार सीधे तौर पर बयानबाजी भी कर चुके हैं कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में नहीं बल्कि कमल के निशान पर लड़ा जाएगा। दरअसल जिस वक्त 2017 में बीजेपी प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आई थी, उस वक्त keshav prasad maurya Uttar Pradesh बीजेपी के अध्यक्ष थे और ऐसा माना जाता है कि उन्होंने कड़ी मेहनत की थी इस बीजेपी को सत्ता में लाने के लिए। इसके साथ साथ प्रधानमंत्री narendra modi से लेकर अमित शाह तक ने उत्तर प्रदेश के अंदर बीजेपी को लाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन मुख्यमंत्री बने योगी आदित्यनाथ, वह भी अपनी शर्तों पर। एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में जो बीजेपी की सरकार पिछले पांच सालों से चली है, उससे उत्तर प्रदेश की जनता ऊब चुकी है, नीतियों से परेशान भी है, कानून व्यवस्था चरमरा चुकी है, आए दिन बलात्कार की खबरें आती रहती हैं। बीजेपी के नेताओं पर ही कई बार महिलाओं से छेड़छाड़ और बलात्कार संबंधित केस दर्ज हुए हैं। इन सब के बावजूद बीजेपी उत्तर प्रदेश चुनाव जीतने का जज्बा रखती है। लेकिन क्या यह योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में दोबारा संभव है?
इसको लेकर भी प्रधानमंत्री मोदी से लेकर गृह मंत्री अमित शाह तक मंथन कर रहे हैं और योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उप मुख्यमंत्री और बीजेपी उत्तर प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष keshav prasad maurya को जिस तरीके से दरकिनार किया गया था, उनको एक बार फिर से बीजेपी की मुख्य धारा में लाने की कोशिश हो रही है। इसी संबंध में प्रधानमंत्री मोदी की उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya से दिल्ली में मुलाकात भी हुई है। इससे पहले भी एयरपोर्ट के उद्घाटन के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya की नाराजगी को दूर करने की कोशिश की थी, लेकिन क्या इससे बीजेपी को उत्तर प्रदेश में फायदा होगा, यह आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी शीर्ष नेतृत्व में वह कॉन्फिडेंस दिखाई नहीं दे रहा है जिसके लिए वह हमेशा से जाने जाते हैं। अब आखिरी में एक सवाल के साथ इस वीडियो का अंत होगा कि क्या कुछ बदलाव होगा इस चुनाव से पहले और ये मुलाकातें क्या कुछ बयार पैदा कर रही हैं।